Good morning students, class tenth और लेसन नंबर वन, लेसन नंबर टू हमारा चला हुआ था alettertogod. उसके हमने कुछ पैराग्राफ पढ़ लिए थे, जैसे कि हमने लास्ट क्लास में that is what they say no one dies of hunger, यहाँ तक हमने इसको पढ़ लिया था। किसी भी बच्चे की कोई क्वेरी नहीं है, तो अब हम आगे नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। ऑल थ्रू द नाइट, लगभग पूरी रात, Lencho thought only of his one hope, Lencho एक आशा को लेकर ही सोचता रहा, द हेल्प ऑफ गॉड, कि ईश्वर से सहायता। यानी वो पूरी रात सिर्फ अपने मन में एक ही बात सोचता रहा कि ईश्वर से सहायता। हुज आइज, जिसकी आँखें, एज जैसा कि, ही हैड बीन इंस्ट्रक्टेड, उसे शिक्षित किया गया था या शिक्षा दी गई थी, सी एवरीथिंग, प्रत्येक चीज़ को देख सकती थी, even what is deep in one's conscience, यहाँ तक कि मनुष्य की अंतरात्मा में भी, वह भी जो मनुष्य की अंतरात्मा में छिपी होती है। Lencho was an ox of a man, Lencho एक मनुष्य के रूप में एक बैल था। Working like an animal in the fields, वह खेतों में पशुओं की तरह काम करता था। यानी वो एक मनुष्य तो था, लेकिन इतना कठिन प्रेशर में या हार्ड वर्किंग मैन था कि उसको एक बैल के रूप में देखा जाता था। ठीक है, तो working like an animal in the fields, खेतों में एक पशु की तरह काम करता था। बट स्टिल, लेकिन फिर भी, ही knew how to write, वह जानता था कि कैसे लिखना है। द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार, एट डे ब्रेक, प्रातःकाल, he began to write a letter, उसने एक पत्र लिखना शुरू किया, which he himself would carry to town, जिसे वह स्वयं नगर में ले जाएगा, and place in the mail, और पत्र पेटिका में डालेगा। It was nothing less than a letter to God, यह ईश्वर को एक पत्र की अपेक्षा और अधिक कुछ नहीं था। गॉड, हे ईश्वर, ही रॉट, उसने लिखा, इफ़, यदि, you do not help me, तुम मेरी सहायता नहीं करोगे, माय फैमिली एंड आई, तो मेरा परिवार और मैं, will go hungry this year, इस वर्ष भूखे रह जाएँगे। I need a hundred pesos, मुझे सौ पीसोज की आवश्यकता है। In order to sow my field again, ताकि मैं अपने खेत को पुनः बो सकूँ, ताकि मैं अपने खेत को पुनः बो सकूँ एंड टू लिव और जीवित रह सकूँ अनटिल द क्रॉप कम्स, जब तक अगली फसल पकती है या आती है। बिकॉज क्योंकि द हेल स्टॉर्म, ओलों ने फसल को खराब कर दिया है। ही रॉट, उसने लिखा, टू गॉड, ईश्वर के लिए, ऑन द एनवेलप, लिफाफे पर। उसने लिफाफे पर लिखा टू गॉड, ईश्वर के लिए। पुट द लेटर इनसाइड, पत्र को अंदर लिफाफे में रखा। एंड और स्टिल, अब भी, ट्रबल्ड, परेशान होते हुए, वेंट टू टाउन, नगर की ओर चला गया। एट द पोस्ट ऑफिस, डाकघर में, ही placed a stamp on the letter, उसने पत्र पर एक मोहर लगाई या एक टिकट लगाया। And dropped it into the mail box, और इसे पत्र पेटिका में डाल दिया। वन ऑफ द एम्प्लॉयज़, कर्मचारियों में से एक ने, who was ए पोस्टमैन, जो एक डाकिया था, एंड और also helped at the post office, और डाकघर में एक सहायक भी था। Went to his boss laughing heartily, बड़ी तेज़ी से हंसते हुए अपने बॉस के पास गया। एंड और showed him the letter to God, और ईश्वर के नाम पत्र को उसे दिखाया। Never in his career as a postman, एक डाकिए के रूप में अपने कैरियर में कभी भी, had he known that address, उसने इस पते का कोई पत्र नहीं देखा या वह इस पते को नहीं जानता। द पोस्ट मास्टर, डाकिया, अ फैट, एक मोटा, एमिएबल फेलो, और एक हंसमुख या मिलनसार व्यक्ति, आल्सो ब्रोक आउट लाफिंग, भी हंसने लगा या हंस पड़ा। बट ऑलमोस्ट, लेकिन, इमीडिएटली, तुरंत ही, ही टर्न्ड सीरियस, वह गंभीर हो गया। एंड और tapping the letter on his desk, और पत्र को अपनी मेज पर पीटते हुए, कमेंटेड, उसने टिप्पणी की या कहा, व्हाट फेथ, क्या विश्वास है, आई विश, मेरी इच्छा है, या काश, I had the faith of the man, मुझे भी उस व्यक्ति जैसा विश्वास होता, या मेरे अंदर भी उस व्यक्ति जैसा विश्वास होता, हु रोट दिस लेटर, जिसने इस पत्र को लिखा। Starting up a correspondence with God, तथा ईश्वर से पत्र व्यवहार शुरू कर रहा है। तो हम आज का जो पैराग्राफ है इसको यहीं तक रखेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्लास में पढ़ाया जाएगा। अगर किसी भी बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में लिखे, एक बार इसको पुनः पढ़ा दिया जाएगा, ठीक है।